Dear student, Assalamu alaikum. This is our maths lecture, serial number book page number 38. Today our topic is addition, converting tens and ones. Previous lecture में हम सिर्फ वंस को कन्वर्ट करते थे, इस लेक्चर में हमने अब टेंस को भी कन्वर्ट करना है। ओके, सी तो हम इसकी एग्जांपल्स देख लेते हैं। See what happens when Adeel adds one more block to ninety nine hundred ninety nine blocks. See कहते हैं देखते हैं क्या होता है जब अदील ऐड करता है एक और ब्लॉक 999 ब्लॉक्स में। अगर वो एक और ऐड करता है ब्लॉक तो क्या होता है, ठीक है। तो हम इसको पहले देखते हैं। We know how to change ones, हम जानते हैं कि किस तरह वंस को चेंज किया जाता है। We can change tens and hundreds too. इसी तरह जिस तरह हम वंस को चेंज करते हैं इसी तरह हम वंस, टेंस और हंड्रेड्स को भी चेंज कर सकते हैं। Here here is Adeel sum. Adeel का जो सम है वो हम देखते हैं कि उसका क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन ये है कि 999 में आपने ऐड करना है वन को, तो अगर हम इसमें वन को ऐड करें तो नाइन प्लस वन इक्वल्स हमारे पास आता है टेन। टेन का हम वंस वाले कॉलम में जस्ट ज़ीरो लिखेंगे और वन जो है उसको कन्वर्ट कर देंगे टेंस वाले कॉलम में, यानी कि हमने वंस को कन्वर्ट कर दिया। उसके बाद आप देखें when we add, when we add one more one block, one more one he makes tens ones. कहते हैं कि जब हम ऐड करते हैं वन मोर, अगर इसमें ऐड करेंगे तो वो हमारे पास टेंस बन जाता है, टेन वंस बन जाते हैं। ही चेंजेस टेन वंस, कि वो टेन वंस को क्या करेगा, चेंज कर देगा इनटू वन टेन, यानी कि उसके पास टेन वंस बन गए थे, उसने उसको चेंज कर दिया वन टेन में, यानी कि वन टेन में उसने चेंज किया, ज़ीरो वहाँ पे रहने दिया और वन उसको कैरी कर दिया नेक्स्ट। उसके बाद आप ज़रा देखें कि hundred tens and one nine hundred ninety nine आपके पास अमाउंट है, उसमें आपने वन ऐड किया, तो वन ऐड कर हमने वन ऐड किया तो हमारे पास आया ज़ीरो, तो हमने उसको टेंस वंस वाले कॉलम में ज़ीरो रखा और वन उसको कन्वर्ट कर दिया। अब जो टेंस वाला कॉलम है हमारे पास उसमें भी नाइन प्लस वन है, तो वन जो हमने कन्वर्ट किया वो भी अगर ऐड करेंगे तो देन हमारे पास फिर आता है टेन, तो टेन का फिर हम ज़ीरो ही राइट करेंगे, वन हम उसको फिर से कन्वर्ट कर देंगे, यानी कि हंड्रेड वाले कॉलम में उसको कन्वर्ट कर देंगे। जिस तरह हम वंस वाले कॉलम से टेंस में कन्वर्ट करते हैं उसी तरह हम टेंस वाले कॉलम से इसको हंड्रेड वाले कॉलम में कन्वर्ट करेंगे। Now he has ten ones, उसके बाद सब कितने हो गए, टेन टेंस हो गए। कितने टेंस हो गए, टेन टेंस हो गए। उसने क्या किया, he changes the ten tens into one hundred. उसने क्या किया कि टेन टेंस को चेंज कर दिया वन हंड्रेड में, उसने वन हंड्रेड में उसको चेंज कर दिया। अब नेक्स्ट देखें कि वो क्या करता है। नेक्स्ट फिर उसके पास डिजिट है नाइन, अब फिर नाइन को अगर वो ऐड करता है तो फिर उसके पास टेन ही आता है, तो उसको अब ऐड करेगा। जब उसने नाइन में वन ऐड किया ज़ीरो आया तो उसने यानी टेन आया तो उसने कन्वर्ट कर दिया वंस वन टेंस हो गए, टेन वंस हो गए तो उसने टेन वंस में से ज़ीरो इधर लिखा और वन कन्वर्ट कर दिया। फिर टेन टेंस हो गए, फिर उसने ज़ीरो लिखा तो फिर उसने वन हंड्रेड को कन्वर्ट कर दिया। अब फिर वन हंड्रेड पे आप ज़रा देखें कि नाइन प्लस वन अगर हम ऐड करेंगे फिर हमारे पास आएगा टेन, यानी कि हंड्रेड आगे कन्वर्ट कर रहा है थाउजेंड को, जो कन्वर्ट किया है हंड्रेड जो है वो चेंज किया जा रहा है किसमें, थाउजेंड में। Now Adeel has ten hundred, यानी कि अब अदील के पास टेन हंड्रेड्स हो गए हैं, ठीक है। पहले टेन वंस हुए थे, फिर टेन टेंस हुए थे, अब उसके बाद टेन हंड्रेड्स हो गए। He knows that he must changes this into one thousands. वो जानता है कि अब उसके पास टेन हंड्रेड्स हो गए हैं तो टेन हंड्रेड्स को भी वो चेंज करेगा किसमें, वन थाउजेंड में। क्योंकि यहाँ पे चेंज करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे पास जो अमाउंट आ रही है वो टेन आ रही है, तो मस्ट बी चेंजेस, उसको ज़रूरी चेंज करना है यहाँ पे टेन हंड्रेड्स को थाउजेंड में, ठीक है। रिमेंबर, एक हमारे पास बॉक्स है रिमेंबर का, बुक पे भी आपको गिवन है कि आपने ये कुछ चीज़ें हैं इसको याद रखना है कि नाइन प्लस वन हम ऐड करेंगे तो हमारे पास टेन आएगा, ठीक है। नाइन्टी नाइन में हम वन ऐड करेंगे तो हंड्रेड आएगा, एंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन में जब भी हम ऐड करेंगे वन को तो हमारे पास वन थाउजेंड आएगा, ठीक है। इंक्रीजिंग यानी कि यहाँ पे अगर हम इंक्रीज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे वन ज़ीरो इंक्रीज़ हो रहा है, ठीक है। ये आपने इसको कुछ चीज़ें हैं वो याद करनी है। और ये एग्जाम्पल्स जो मैंने आपको सॉल्व करवाई हैं बुक पेज नंबर पे थर्टी एट की पे एग्जाम्पल्स हैं कुछ, ये एग्जाम्पल्स ही आपने सॉल्व करनी है कि किस तरह वंस को कन्वर्ट किया जा रहा है, वन कन्वर्ट किया जा रहा है, वन ऐड करके पहले वो टेंस में कन्वर्ट होता है, फिर हंड्रेड्स में कन्वर्ट होता है, देन वो थाउजेंड्स में कन्वर्ट होता है। तो आपने इसकी एग्जांपल्स जो हैं इसको खुद सॉल्व करना है। बुक पेज नंबर थर्टी एट पे एग्जांपल्स गिवन है और टेबल ऑफ फोर आपने जो है उसको ओरल लर्न भी करना है। ओके, अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक यू.